अगर की बाद में कखन्ती होता है कोई चीज गोप के बास पूरी तरद से निर्दोस है और इस घत्न में वह नोग लोग बहुत जलदी ने तमाम सबूत के साथ दो दिनों के अंदर आपको बड़ा खुला सा देखने को मिलेगा इनी सर के माध्याम से और हमारी चैनल के माध्याम से सर ने साफ तरपर कजी आई कि सारे सबूत ही कर भखांए तो क्या बात हुए संखेप में कुछ बताई यह बात है कि उनके परिजनों का यही कहना कि वह ल इनके दादी को भी मारा पीटा गया तो इनके तरफ से क्या कम्प्लेन नेने वाले कोई नहीं उनके घर में डखेती हो गया लूट पार्ट मचा दिया दो बजे रात में घर में कोई घुसेगा तो उसको कोई आर्थी तो नहीं उतारेगा फुरा मॉब लिंचिंग का मामला जान मारने का एधी नियत से उसको मारा गया होता है तो आप समझें के जान मांने के लिए घर में कुदाली होता हुटा ह tenants होता है घ्रे मारने का कोई इरादा नहीं था यह blat बज़ाा इस मुकदमें में जो है न निर्दोस लोगों को फसा है मेरी मीडिया के ऐफ पूरी तरीके से जूठा लगाया गया था इसका परदा फास हो गया है क्योंकि वह पूरी तरीके से मन गढ़ंत बात है अर्थी की दादी ने हमें पहले वीडियो जो हमने उनके साथ बना तो उन्होंने कहा था कि पिस्टल ले करके आया हो था एक लाक रूपए छोड़ी होने की बात उन्होंने कई है इस बात में कितनी सच्चाई लग रही है सच्चाई तो जब बयान की ही बात कही जाएगी जिसने ही बात में आर्थी के बयान का महत्व है उतना ही बयान जो है आर्थी के दादी के बयान का महत्व है सब्सक्राइब बयान की बात है अब नजरिया लोगों का देखिए इस केस में अब कमो बेस्त लोगों को हकीकत पता चलने लगा कि गलती किसकी है और यह बात असपस्ट है कि उनके भाइस आप जिस पर इल्याम था मारने का वो बचाने के करमें खुद हुग है और बहुत स सारा चीज है जो कोट में हम लोग प्रेश करें इसनी बात समझे कि यह लोग पूरी तरह से निर्दोस हैं और इस घटना वो लोग जो है तो नियाले सो लोग बहुत जल्दी नियाय मिलें अखरी सवाल लेंगे कि सब्सक्राइब को तक बेल करवा दिया जाएगा लेकिन कह कितने दिनों का समय जादा जादा लग सकता है यह केस अपलोग मीडिया के माद्यम से जो बता जारा है इस बिलकुल उलत अलग मामला यह मामला जब तमाम सबूत के साथ अगले दो दिन में हमाएंगे तो कि सबूत आ गया हम लोग के पास उस सबूत पढ़ाएंगे तो और इस बीच में उनकी दादी का जानमाल का भी खत्रा है या बच्ची इस बीच में वहां पर उसके साथ कुछ अनुनी हो जाता है तो इसके जिमेदारी छोटू के पिताजी को लेना चाहिए कि मैं अपने रिस्क पर रखा हूं क्योंकि कल को कुछ यदि होगा तो इन लोग यह लोग बदनाम होंगे इसलिए इसके लिए एक इनफर्मेटरी पेटिशन दी जा रही है कि यदि आरती रह रही है अपने छोटू के पिताजी हलांकि कोई रिस्ता नहीं है ना साधी भी है ना बिदवा है ना कुछ है फिर वहां पर रखा जा रहा है तो कुछ भी होगा इसकी जिमेदारी छोटू के पिता जी का होगा इसके लिए एक इनफर्मेटरी पेटिशन जो है तो दाला जागा फिर अपने डिस्क पर रखें वो कि कल को क्या होगा तो वो जाने सुग्रीया सर आपकी पूरी टीम खुलासा दो दिनों के अंदर आपको बड़ा खुलासा देखने को मिलेगा इनी सर के मादने